Welcome to English Baba channel, class seventh English honeycomb book से पोएम नंबर वन है the squirrel. आज हम करेंगे इसके question answer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, Why does the poet say the squirrel wore a question mark for tail? जो पोएट है वो ये वाली बात क्यों कहता है कि जो स्क्वायरल की पूंछ होती है वो क्वेश्चन मार्क जैसा दिखाई देती है, क्वेश्चन मार्क बनाती है। ठीक है, फिर ये कह रहा है ड्रॉ अ स्क्वायरल और फाइंड अ पिक्चर, ये सब हमें नहीं करना। ठीक है, आप इसकी टेल को क्या बताओगे? तो चिल्ड्रन अगर आपने कोई स्क्वायरल देखी है, अगर वो बैठी हुई है जैसा कि पोएम में दिखाई गई है, तो ये क्वेश्चन मार्क की तरह लिखती है। क्वेश्चन मार्क क्या होता है? जब भी आप कोई इंटेरोगेटिव सेंटेंस लिखते हो तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाते हो लगाते हो तो इसीलिए पोएट ने उसको कंपेयर किया है उसकी पूंछ को एक क्वेश्चन मार्क से। बस इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। The poet says that the squirrel wore a question mark for a tail. यहां से लेके और यहां तक पूरा मैंने क्वेश्चन से ही कॉपी किया है, एक भी वर्ड अपने साइड से नहीं लिखा, पूरा का पूरा अपने साइड से नहीं लिखा, पूरा क्वेश्चन में से ही लिख दिया। Because its tail appears like a question mark, क्योंकि इसकी जो पूंछ है जैसा कि आपको यहां पे दिखाई दे रही है, इसकी पूंछ कैसी लगती है, टेल एक क्वेश्चन मार्क की तरह लगती है, इसीलिए पोएट ने उसको क्वेश्चन मार्क के साथ कंपेयर किया है या उसको एक क्वेश्चन मार्क कहा है। Next, do we usually say that animal wears a tail? क्या हम यूजुअली ये वाली बात कहते हैं कि एक एनिमल जो है वेयर करता है? वेयर का मतलब होता है पहनना, जैसे कपड़े हम पहनने, वेयर your clothes, अपनी शर्ट पहन लो, वेयर your shirt, है ना। तो क्या हम ऐसा कहते हैं या हम क्या कहते हैं? तो आंसर देखिए भाई, हम ऐसा नहीं कहते कि एनिमल वेयर्स अ टेल, भाई हम तो ये कहते हैं an animal has a tail. जैसे काउ के लिए हमें कहना है तो हम कहेंगे काउ हैज अ टेल, हमें हॉर्स के हॉर्स के लिए कहना है तो हम कहेंगे हॉर्स हैज अ टेल, हमें डॉग के लिए कहना है तो हम कहेंगे डॉग हैज अ टेल, है ना। डॉग की एक पूंछ होती है, ना कि ये वेयर। तो आंसर देखिए कैसे लिखेंगे। तो पहले उन्होंने पूछा do we usually से, क्या हम ये वाली बात कहते हैं? नो, बस हमें एक वर्ड जोड़ देना है अपने साइड से, no we usually don't say that animal wears a tail. हम ऐसा नहीं कहते कि एनिमल वेयर करता है टेल को। What we say, we say an animal has a tail. एक एनिमल की क्या होती है, पूंछ होती है, हम हैज का यूज करते हैं, या फिर एनिमल्स have a tell. ठीक है, तो बस इतना सा आंसर है, इसको हम लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, He like to tease and play, उसको टीज यानी चिढ़ाना पसंद था और खेलना पसंद था। Who is teasing whom and how, तो यहाँ पे ही कौन है? स्क्वेरल है। पोएट बताते हैं कि वो जो स्क्वेरल है जिसको वो रोज देखते थे उसको पोएट को टीज करना बहुत पसंद है और खेलना बहुत पसंद है। होता क्या था, वो पोएट उसको रोज नट खाते हुए देखते थे और जब भी पोएट उसके पास जाते थे तो वो उनको टीज करके भाग जाती थी। ठीक है, इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। The squirrel is teasing poet. कौन किसे चिढ़ा रहा है? जो स्क्वेरल है, जो ही है, यानी कि जो स्क्वेरल है, गिलहरी है, वो चिढ़ा रही है, टीज कर रही है। किसको टीज कर रही है? पोएट को। हाउ, कैसे टीज कर रही है? Whenever the poet tries to go closer, जब भी पोएट कोशिश करते थे उसके पास जाने की, क्लोजर का मतलब है पास जाने की, it runs away, वो हमेशा भाग जाती है। तो चिल्ड्रन बस ये तीन क्वेश्चंस हैं। इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूं आप में से कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। The squirrel dash makes a question mark. जो स्क्वेरल की ये वाला जो बॉडी पार्ट है ये क्वेश्चन मार्क बनाती है, उसकी आंखें बनाती हैं, आईज, लेग बनाती हैं, या उसकी टेल बनाती है, या नन। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में। तो इस क्वेश्चन का आंसर देखता हूं कितने बच्चे राइट आंसर देंगे मुझे कमेंट सेक्शन में। ठीक है, I hope video आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.